अधिकतर भारतियों का खाना बिना प्याज की अधूरा रहता है फिर चाहे वो सबजी में प्याज का इस्तेमाल हो या फिर सलात की रूप में प्याज जितना हमारे खाने को लजीज बनाती है उतने ही इसके फाइदे भी है अब तो विज्ञान भी इस बात को स्विकार करता ह आज हम आपको प्याज का एक ऐसे फाइदे के बारे में बता रहे हैं जिसके बारे में ज्यादा तर लोग नहीं जानते हैं और इसके फाइदे जानकर आप भी चौक जाएंगे चले जानते हैं प्याज के फाइदों के बारे में माना जाता है कि प्याज के टुकडों में काट कर विस्तर के पास रख के सोने से बड़ा फाइदा मिलता है इससे सर्दिक हासी के समसाएं दूर हो सकती है इसकी वज़ा ये है कि प्याज में एंटि बैक्टेरियल गुण होते हैं जिसके चलते वैक्टेरियल इंफेक्शन से राहत मिलती है पुराने समय में लोग संक्रमन से बचाओ के लिए इस तरीके का इस्तेमाल करते थे ऐसा भी माना जाता है कि प्याज को काट कर विस्तर के पास रखने से नीन भी अच्छी आती है गर्मी का समय है और इस समय में कीट पतंगे और मच्छा नीन में खूप खलल गालते हैं ऐसी इस्तिते में भी प्याज को विस्तर के पास रखकर सोने से बड़ा फाइदा मिलता है क्योंकि प्याज की महक से मच्छर मख्य दूर रहते हैं पैरों को डिटॉक्स करने और उन्में ब्लड सर्कुलेशन बहतर करने के लिए भी प्याज को चलवों पर अगड़ना पहतर होता है कीड़ा मकोड़ा काट ले तो उसमें होने वाली जलन को रोखने के लिए प्याज का रस उस जगह पर लगाना बेहद ही फाइदे मन साबित होता है नाक से खून आने पर नाक में प्याज के रस की दो-तीन भूंदे डालने से भी रहत मिलती है माना जाता है कि जोडों के दर्द की समस्या में सरसू के तेल में प्याज का रस मिलाकर लगाने से फाइदा होता है कप्ची की समस्या में प्याज का चेवन बहुती फाइदे मन होता है साथ ही जैतून के तेल में प्यास का रस मिलाकर चेहरे पर लगाने से तोचा चमकदार भी बनती है इसके अलावा प्यास के कई फाइदे हैं इसलिए प्यास को अपने खाने में जरूर शामिल करे ऐसी ही जानकारी पाने के लिए वीडियो को लाइक करें शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें